Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित पटवारी भर्ती परीक्षा 2021 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपने 14 मॉडल पेपर हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। आज दोस्तों अपना इसमें 15 नंबर का मॉडल पेपर है। दोस्तों, अगर आपने पिछले 14 मॉडल पेपरों का अगर टेस्ट नहीं दिया है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा पटवारी मॉडल पेपर के नाम से, तो आप वहाँ जाके पिछले चौदह मॉडल पेपरों का टेस्ट है वो अवश्य दें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का अपना इसमें पहला प्रश्न। देखिए दोस्तों, इसमें किस हड़प्पा कालीन स्थल के भवन निर्माण के लिए कच्ची ईंटों का प्रयोग बहुतायत में किया गया था? बताइए, किस हड़प्पा कालीन स्थल के भवन निर्माण के लिए कच्ची ईंटों का प्रयोग बहुतायत में किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? तो दोस्तों वो है इसमें कालीबंगा में। तो इसका राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट, अशोक ने किस बौद्ध साधु से प्रभावित होकर बौद्ध धर्म अपनाया था? देखिए यहाँ पे जो अशोक है, सम्राट अशोक, इन्होंने बौद्ध धर्म है वो उसको अपनाया था। और बौद्ध धर्म की जो दीक्षा है वो किससे ली थी? तो उपगुप्त से ली थी। किसने ली थी? किससे ली थी? उपगुप्त से दीक्षा ली थी। ठीक है, किसने? अशोक ने। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया? तो दोस्तों निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने सती प्रथा रोकने का प्रयास किया? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मोहम्मद बिन तुगलक। बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। ठीक है, आगे देखिए चार नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाओं और उनसे संबंधित स्थानों का नीचे उल्लेख है। संबंधित सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करें। ठीक है, जो बुद्ध के जीवन की चार महत्वपूर्ण घटनाएं थी, ठीक है, तो वो सूची फर्स्ट में दे रखी है। ठीक है, और सूची सेकंड में संबंधित स्थान से संबंधित दे रखे हैं। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए बुद्ध का जो जन्म है वो कहाँ पर हुआ था, ये आपको दोस्तों पता होना चाहिए। यहाँ पे बुद्ध का जन्म है वो दोस्तों कहाँ पर हुआ था? तो बुद्ध का जन्म हुआ था दोस्तों लुम्बिनी में। कहाँ पर हुआ था? लुम्बिनी में, लुम्बिनी में हुआ था। ज्ञान प्राप्ति कहाँ पर हुई थी? तो ज्ञान प्राप्ति दोस्तों बोध गया में हुई थी। प्रथम प्रवचन है वो कहाँ पर दिया था? तो ये दिया था सारनाथ में। और निधन है वो कहाँ पर हुआ था बुद्ध का? तो वो है कुशीनगर में। यानी कि जन्म कहाँ पर? लुम्बिनी में। ज्ञान प्राप्ति बोध गया में, प्रथम प्रवचन दिया था आ, सारनाथ में, और दोस्तों निधन है वो कहाँ पर हुआ था? वो कुशीनगर में हुआ था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें देखिए तीन दो एक चार, तीन दो एक चार, यानी कि अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसमें बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पाँच नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए बंगाल का पहला गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल का पहला गवर्नर जनरल है वो कौन था? तो दोस्तों वो था इसमें वॉरेन हेस्टिंग्स। वॉरेन हेस्टिंग्स ये हैं बंगाल के पहले गवर्नर जनरल। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, ऋग्वैदिक काल में आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? ऋग्वैदिक काल में आर्यों का मुख्य व्यवसाय है वो क्या था? तो वो था दोस्तों इसमें पशुपालन। क्या नाम, क्या था मुख्य व्यवसाय? पशुपालन था। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें सात नंबर का प्रश्न है, देखिए पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने किस युद्ध में हराया था? पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने किस युद्ध में हराया था? तो दोस्तों कौन से युद्ध में हराया था? तो दोस्तों तराइन के द्वितीय युद्ध में हराया था। पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने कौन से युद्ध में हराया था? तो तराइन के द्वितीय युद्ध में हुआ हराया था। और तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? तो ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अंग्रेजों ने निम्नलिखित स्थानों पर जिस क्रम में अपने व्यापार केंद्र स्थापित किए उनका सही कालानुक्रम क्या है? अंग्रेजों ने निम्नलिखित स्थानों पर जिस क्रम में अपने व्यापार केंद्र स्थापित किए उनका सही कालानुक्रम है तो वो क्या है? तो वो है दोस्तों सबसे पहले सूरत में, उसके बाद में मद्रास, फिर बंबई और फिर कलकत्ता। ये दोस्तों व्यापार केंद्र स्थापित किए थे क्रम वाइज। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नाइन नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए पदार्थ की वह अवस्था जिसका आकार व आयतन दोनों ही निश्चित होते हैं। पदार्थ की वह अवस्था जिसका आकार व आयतन दोनों ही निश्चित होते हैं उसको बोलते हैं दोस्तों क्या? तो उसको ठोस बोलते हैं। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठोस। नेक्स्ट आगे देखिए, तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक के नियम का प्रतिपादन किया था। तत्वों के वर्गीकरण से संबंधित त्रिक के नियम का प्रतिपादन किया था। तो दोस्तों किसने किया था? तो ये किया था किसने? तो डोबेराइनर ने किया था। डोबेराइनर ने त्रिक के नियम का प्रतिपादन किया था। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें ग्यारह नंबर का प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्लीय लवण है? कौन सा अम्लीय लवण है? तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिख गया होगा कार्बनिक एसिड, यानी कि H two C O three, H two C O three, इसको दोस्तों कार्बनिक एसिड भी बोलते हैं। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन ई का रासायनिक नाम है वो दोस्तों क्या है? टोकोफेरोल। टोकोफेरोल ये विटामिन ई का रासायनिक नाम है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से किस जंतु में पुनरुद्भवन की क्षमता पाई जाती है? निम्न में से किस जंतु में पुनरुद्भवन की क्षमता पाई जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है साइकन। ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, साइकन। ठीक है, चौदह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए आंत का वृषण कोश में प्रवेश से संबंधित बीमारी है। आंत का वृषण कोश में प्रवेश से संबंधित बीमारी है तो वो कौन सी है? तो दोस्तों वो है इसमें हर्निया। बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा हर्निया। आगे देखिए, पदार्थ की सबसे छोटी इकाई जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती है। पदार्थ की सबसे छोटी इकाई जो स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाई जाती है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं दोस्तों परमाणु। ठीक है, तो इसका राइट आंसर इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। सोलह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए सुमेलित करना है। ठीक है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है, यानी कि दोस्तों एक तरफ तो दोस्तों अपने को कार्य, दाब, उष्मा और चुंबकीय फ्लक्स दे रखा है और दूसरी तरफ उनको, उनको किससे मापा जाता है वो अपने को इसमें बताना है। ठीक है, यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको दिख रहा होगा कार्य, तो कार्य को मापने की जो इकाई है वो क्या है? कार्य को मापने की इकाई है वो क्या है? तो दोस्तों वो है इसमें कैलोरी। क्या है? कैलोरी। ठीक है, और दाब को मापने की इकाई है वो दोस्तों पास्कल है। उष्मा को मापने की इकाई है वो क्या है? तो दोस्तों बताइए, देखिए सॉरी एक बार देखिए यहाँ पे दोबारा वापस, कार्य को मापने की इकाई है वो है दोस्तों जूल, और दाब को मापने की इकाई है वो है पास्कल, और उष्मा को मापने की इकाई कैलोरी है, और चुंबकीय फ्लक्स को मापने की इकाई वेबर है। दोबारा देखिए एक बार फिर से, कार्य को मापने की इकाई है वो कौन सी है? जूल। दाब को मापने की इकाई पास्कल, उष्मा को मापने की इकाई कैलोरी, और चुंबकीय फ्लक्स को मापने की इकाई है वो है वेबर। तो दोस्तों यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? दो एक तीन चार, दो एक तीन चार, यानी कि अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए सत्रह नंबर का प्रश्न है, सीजीगी का तात्पर्य है। सीजीगी का तात्पर्य है, तो दोस्तों क्या तात्पर्य है सीजीगी का? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देखिए सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा की एक ही सीधी रेखा में स्थिति, उसको बोलते हैं सीजीगी। ठीक है, दूसरा है सूर्य तथा चंद्रमा के बीच पृथ्वी की स्थिति, उसको भी बोलते हैं सीजीगी। और पृथ्वी के अंदर यानी सॉरी पृथ्वी के एक ही ओर सूर्य तथा चंद्रमा की स्थिति, यानी कि पृथ्वी के एक ही ओर सूर्य तथा चंद्रमा की स्थिति, उसको भी बोलते हैं सिजिगी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपरोक्त सभी को बोलते हैं सिजिगी। ठीक है, तो अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 18 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए निम्नलिखित में सुमेलित नहीं है, तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है? यहाँ पर देखिए डाउन्स, और डाउन्स घास के मैदान है वो कहाँ पर पाए जाते हैं? तो वो ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। यहाँ पर देख दे रखा है उष्ण कटिबंधीय घास मैदान, तो दोस्तों ये उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में नहीं आते, ये आते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय में। किसमें? शीतोष्ण कटिबंधीय घास के मैदान है। डाउन्स यहाँ पे उष्ण है, वो गलत दे रखा है, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बाकी देखिए स्टेपीज, ये शीतोष्ण कटिबंधीय घासी मैदान है। सेलवा ये उष्ण कटिबंधीय वन है। टेगा तो ये शीतोष्ण कटिबंधीय वन है। इस प्रश्न का राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें उन्नीस नंबर का प्रश्न है, भारत की मानक समय रेखा पर स्थिति, सॉरी दोबारा देखिए एक बार, भारत की मानक समय रेखा पर स्थित राज्यों का दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम बताइए। तो दोस्तों मानक समय रेखा पर स्थित राज्यों का दक्षिण से उत्तर की ओर अपने को क्रम बताना है, तो क्या क्रम है? तो देखिए यहाँ पे एक ट्रिक है, ट्रिक के माध्यम से भी आप याद कर सकते हैं, लेकिन देखिए एक ट्रिक है, उत्तर की छत आंधी में उड़ी, उत्तर की छत आंधी में उड़ी, यानी कि दोस्तों उत्तर, उत्तर की छत यानी कि उत्तर प्रदेश छत से हो गया छत्तीसगढ़, उत्तर की छत आंधी, ठीक है, एक आंध्र प्रदेश है, में, में इसमें आ जाएगा मध्य प्रदेश और उड़ी तो इसमें हो जाएगा उड़ीसा, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, ठीक है, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा, इसमें बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे पूछा है दक्षिण से उत्तर की ओर क्रम, तो उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश, ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, लोनार झील किस राज्य में स्थित है? लोनार झील है वो कौन से राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये महाराष्ट्र में स्थित है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, महाराष्ट्र में स्थित है लोनार झील। नेक्स्ट है, देखिए निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए, सूची फर्स्ट में वन्यजीव अभ्यारण्य और सूची सेकंड में राज्य है, तो कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य है, ये कौन से राज्य में है, वो अपने को इसमें बताना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों नामदफा, नामदफा वन्यजीव अभ्यारण्य है, ये कहाँ पर है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में है। बांदीपुर जो वन्यजीव अभ्यारण्य है ये कहाँ पर है? तो ये कर्नाटक में है। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये दोस्तों केरल में है। और लामजाओ वन्यजीव अभ्यारण्य है ये कहाँ पर है? तो ये मणिपुर में है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा दो एक चार तीन, ठीक है, दो एक चार तीन।
इस प्रश्न का राइट आंसर यानी कि ए नंबर का ऑप्शन अपना बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आप प्लेलिस्ट में जाओगे तो वहां पे आपको फोल्डर मिल जाएगा पटवारी भारतीय भूगोल के नाम से और पटवारी भारतीय इतिहास के नाम से। अगर दोस्तों आपने जो भूगोल की क्लास देखी है जिसमें वन्य जीव अभ्यारण्य मैंने करवाए हैं तो इस प्रश्न को आप आंसर दे सकते हैं आसानी से, ठीक है। तो वहाँ पे सिलेबस के अनुसार क्लासिक करवाई गई है, तो आप प्लेलिस्ट एक बार जरूर चेक करें। 22 नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का प्रारंभ किया गया था। भारत की प्रथम बहुउद्देशीय परियोजना का प्रारंभ किया गया था, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दामोदर नदी पर। डी, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या में वृद्धि करने की शक्ति किसके पास है? तो दोस्तों ये शक्ति है ये किसके पास में है? तो ये संसद के पास में है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर संसद के पास में। नेक्स्ट है 24 नंबर प्रश्न है, एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद अधिनियम बन जाता है? एक विधेयक जो संसद में प्रस्तुत किया जाता है कौन सी क्रिया के बाद वह अधिनियम बन जाता है? जब उस पर राष्ट्रपति शासन कर देता है तो दोस्तों यानी कि राष्ट्रपति है वो साइन कर देता है तब वो अधिनियम बन जाता है, यानी कि जब राष्ट्रपति अपनी सहमति दे देता दे देता है, ठीक है, तो वो अधिनियम बन जाता है। तो अपना राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा? तो वो है बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए इसमें 25 नंबर का प्रश्न है कि समिति में केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं। तो कौन सी समिति में केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं? तो दोस्तों प्राकलन समिति में केवल और केवल लोकसभा के सदस्य होते हैं। इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से वे कौन से अनुच्छेद वे कौन से अनुच्छेद हैं जो प्रधानमंत्री व राष्ट्रपति के बीच संबंधों को स्पष्ट करते हैं? निम्न में से वे कौन से अनुच्छेद हैं जो प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति के बीच संबंधों को स्पष्ट करते हैं? तो वो करते हैं दोस्तों इसमें देखिए अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद पिचहत्तर और अनुच्छेद अठहत्तर। अनुच्छेद चौहत्तर, अनुच्छेद पिचहत्तर और अनुच्छेद अठहत्तर, ये दोस्तों प्रधानमंत्री व राष्ट्रपति के बीच संबंधों को स्पष्ट करते हैं। तो इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अनुच्छेद क्षेत्र है वो इसमें गलत दे रखा है, ठीक है, एक दो चार इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है, नीति आयोग के उपाध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष की नियुक्ति की जाती है प्रधानमंत्री के द्वारा। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वे दो शब्द कौन से हैं जिनका समावेशन बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान की उद्देशिका में किया गया? तो दोस्तों देखिए, संविधान की उद्देशिका या प्रस्तावना में दोस्तों दो शब्द जोड़े गए थे, वो दो शब्द कौन से? वैसे तो जोड़े गए थे तीन, लेकिन यहाँ पे दो शब्दों के बारे में ही पूछा गया है। तो दोस्तों एक तो समाजवादी और एक पंथ निरपेक्ष, ये दो शब्द जोड़े गए थे इसमें, इस प्रश्न के अनुसार। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। उनतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है? यानी कि राष्ट्रपति की मर्जी तक कौन अपने पद पर रह सकता है? तो दोस्तों वो है राज्यपाल। राज्यपाल है ये राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही कार्य करता है, राष्ट्रपति की मनमर्जी के ऊपर ही काम करता है। राष्ट्रपति जब चाहे तब राज्यपाल को हटा सकता है। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें रेलवे में निजीकरण को बढ़ाने के लिए भारत सरकार द्वारा 224 निजी ट्रेन चलाने हेतु सहमति दी गई है। इनमें से कितनी ट्रेनें राजस्थान में भी चलेगी? रेलवे में निजीकरण को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार द्वारा 224 निजी ट्रेन चलाने हेतु सहमति दी गई है। इनमें से कितनी ट्रेनें राजस्थान में भी चलेगी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें 20 ट्रेनें हैं वो राजस्थान में भी चलेगी। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। इकतीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, हाल ही में भावना जाट ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है, यह किस खेल से संबंधित है? हाल ही में भावना जाट ने टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई किया है, यह किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पैदल चाल से संबंधित है ये। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान सरकार द्वारा स्वतंत्रता सेनानियों को दी जाने वाली मानसिक पेंशन, मासिक पेंशन, पेंशन, ठीक है, राजस्थान सरकार द्वारा स्वतंत्रता सेनानियों को दी जाने वाली मासिक पेंशन को बढ़ाकर पच्चीस हजार रुपये कर दिया है। उनमें कितनी बढ़ोतरी की गई है? तो उनमें कितनी बढ़ोतरी की गई है? तो दोस्तों वो है आठ हज़ार की बढ़ोतरी है वो की गई है। तो अपना इसमें राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें तैंतीस नंबर का प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है जिन्होंने वर्तमान वास्तविक नियंत्रण रेखा विवाद को नियंत्रित करने में अहम भूमिका निभाई है? भारत के राष्ट्रीय भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है जिन्होंने वर्तमान वास्तविक नियंत्रण रेखा विवाद को नियंत्रित करने में अहम भूमिका निभाई है? तो दोस्तों वो कौन है? तो वो है अजीत डोभाल। तो अपना राइट आंसर इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चौंतीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, हाल ही में एलिमेंट्स ऐप लॉन्च की गई है, इसके संबंध में सत्य कथन है। हाल ही में एलिमेंट्स ऐप लॉन्च की गई है, इसके संबंध में सत्य कथन कौन सा है वो अपने को बताना है। तो देखिए दोस्तों, यह ऐप आठ से अधिक भारतीय भाषाओं को सपोर्ट करती है। इसमें यही कथन है वो दोस्तों इसमें सत्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, देखिए ये भारत की पहली ऐप है, पहली ऐप थोड़ी है, भारत की तो खूब सारी ऐप लॉन्च हो चुकी है। ठीक है, यह ऐप आठ से अधिक भारतीय भाषाओं को सपोर्ट करती है, एलिमेंट्स ऐप। ठीक है, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी समिट 2020 की मेजबानी किस शहर ने की? निम्नलिखित में से वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी समिट 2020 की मेजबानी किस शहर ने की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अबू धाबी ने की है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा अबू धाबी ने। नेक्स्ट छत्तीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अधीन कार्यरत सीएसओ यानी कि सेंट्रल स्टेटिस्टिक्स ऑफिस ने वित्त वर्ष 2020 के लिए जीडीपी का पहला अग्रिम अनुमान जारी किया है। यह अनुमान लगाया है कि विकास दर रहेगी। तो दोस्तों विकास दर है वो कितनी रहेगी? दोबारा देखिए इस प्रश्न को, सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्य कार्यान्वयन मंत्रालय के अधीन कार्यरत सीएसओ यानी कि सेंट्रल स्टेटिस्टिक्स ऑफिस ने वित्त वर्ष 2020 के लिए जीडीपी का पहला अग्रिम अनुमान जारी किया है। यह अनुमान लगाया गया है कि विकास दर रहेगी, तो विकास दर कितनी रहेगी? तो दोस्तों इसमें पाँच प्रतिशत, तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, हेनली हेनली पासपोर्ट इंडेक्स 2020 जारी हुई है। इस इंडेक्स में शीर्ष स्थान हासिल किया है। तो दोस्तों शीर्ष स्थान है वो किसने हासिल किया है? तो ये जापान ने हासिल किया है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर जापान ने। नेक्स्ट है, विश्व हॉकी फेडरेशन ने किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी को world game athlete of the year के लिए नामित किया गया है? बताइए, विश्व हॉकी फेडरेशन ने किस भारतीय महिला हॉकी खिलाड़ी को world game athlete of the year के लिए नामित किया है? तो मित्रों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसमें रानी रामपाल को। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, रानी रामपाल। उनचालीस नंबर का प्रश्न है, इसमें देखिए, किस ताम्रपत्र से हमें हाड़ी रानी कर्मावती द्वारा जौहर में प्रवेश करते समय दिए गए भूमि अनुदान की जानकारी मिलती है? बहुत ही अच्छा प्रश्न है। किस ताम्रपत्र से हमें हाड़ी रानी कर्मावती द्वारा जौहर में प्रवेश करते समय दिए गए भूमि अनुदान की जानकारी मिलती है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है पूर्व ताम्रपत्र 1535 ईस्वी का। ठीक है, तो इसमें अपने को जानकारी मिलती है, बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 40 नंबर का प्रश्न है, महाराणा कुंभा के मुख्य शिल्पी मंडन ने 15वीं शताब्दी में किस ग्रंथ की रचना की जिससे स्थापत्य कला की जानकारी प्राप्त होती है? वह ग्रंथ है वो कौन सा है? तो दोस्तों उस ग्रंथ का नाम है राजवल्लभ। क्या नाम है उस ग्रंथ का? राजवल्लभ। तो अपना राइट आंसर इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है इकतालीस नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए बांकीदास आसिया जो जोधपुर के महाराज के विश्वास पात्र व्यक्ति थे, बाकीदास आसिया जो जोधपुर के महाराज के विश्वास पात्र व्यक्ति थे, इनको बाकीदास आसिया को, ठीक है, लाख पसाव के सम्मान से जोधपुर के किस महाराजा ने सम्मानित किया था? तो दोस्तों लाख पसाव के सम्मान से बाकीदास आसिया को जोधपुर के किस महाराजा ने सम्मानित किया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें महाराजा मान सिंह द्वारा ये सम्मानित किया गया था। ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। बयालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, राजस्थान के किस सभ्यता स्थल से कुषाण नरेश हुविष्क एवं वासुदेव के सिक्के प्राप्त हुए हैं? राजस्थान के किस सभ्यता स्थल से कुषाण नरेश हुविष्क एवं वासुदेव के सिक्के प्राप्त हुए हैं? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है नोह की सभ्यता भरतपुर से। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तियालीस नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, मेवाड़ के राणा हम्मीर सिसोदिया ने किस युद्ध में मोहम्मद बिन तुगलक की सेना को पराजित किया था? मेवाड़ के राणा हम्मीर सिसोदिया ने किस युद्ध में मोहम्मद बिन तुगलक की सेना को पराजित किया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सिंगोली के युद्ध में। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर सिंगोली के युद्ध में। नेक्स्ट है हल्दी घाटी युद्ध 15 जून 1576 को लड़ा गया था हल्दी घाटी का युद्ध। ठीक है, तो हल्दी घाटी युद्ध में मुगल सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व किस सेनापति के द्वारा किया गया था? तो दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सेना के हरावल दस्ते का नेतृत्व है वो मानसिंह कछवाहा के द्वारा किया गया था। और प्रताप की सेना में हरावल दस्ते का नेतृत्व है वो किसने किया था? तो हकीम खां सूर पठान ने। ठीक है, तो अपना देखिए यहाँ पे पूछा है मुगल सेना का, तो मुगल सेना का जो नेतृत्व है हरावल का वो मानसिंह कछवाहा ने किया था। ठीक है, तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें 45 नंबर का प्रश्न देखिए, पंद्रह सॉरी अठारह सौ बयासी में अजमेर से मौलवी मुराद अली द्वारा प्रकाशित द्विभाषी अखबार कौन सा है? अठारह सौ बयासी में अजमेर से मौलवी मुराद अली द्वारा प्रकाशित द्विभाषी अखबार कौन सा है? तो दोस्तों वो अखबार है कौन सा? तो वो है सर्वहित। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, एक बार फिर से चौवालीस नंबर प्रश्न देख लीजिए, इसमें मैंने आपको गलत बता दिया है। ठीक है, मानसिंह कछवाहा तो दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध में मेन था। यहाँ पे पूछा गया है हरावल दस्ते का नेतृत्व। ठीक है, तो यानी कि सेना का जो अग्रिम भाग होता है उसको बोलते हैं हरावल, और मानसिंह हरावल में नहीं था, मानसिंह सेना का सेनापति था। ठीक है, लेकिन हरावल दस्ते का जो नेतृत्व है वो किया था दोस्तों जगन्नाथ कछवाहा ने। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। ठीक है, मैंने अभी मानसिंह गलत गलत बता दिया था।
जो हरावल दस्ते का जो नेतृत्व है वो किया था जगन्नाथ कछवाहा ने। याद रखना है आपको, जगन्नाथ कछवाहा ने किया था। मानसिंह हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सेना की ओर से सेनापति था, ये आपको इसमें याद रखना है, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन, ए नहीं होगा, बी नंबर का ऑप्शन होगा, ठीक है। मैं नहीं चाहता कोई भी प्रश्न आपका गलत हो। आगे देखिए इसमें गोकुल भाई भट्ट द्वारा सिरोही प्रजामंडल की स्थापना कब की गई? गोकुल भाई भट्ट द्वारा सिरोही प्रजामंडल की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें 22 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को। 22 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को सिरोही प्रजामंडल की स्थापना है वो की गई थी। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट, जोधपुर के किस शासक ने तारागढ़ दुर्ग अजमेर में जलापूर्ति के लिए रहट यानी कि अरहट की व्यवस्था करवाई थी? जोधपुर के किस शासक ने तारागढ़ दुर्ग अजमेर में जलापूर्ति के लिए रहट यानी कि अरहट की व्यवस्था करवाई थी? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें मालदेव ने, ठीक है। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? मालदेव। नेक्स्ट, राजस्थान का सबसे बड़ा दक्षिणी भारतीय शैली में बना मंदिर है। राजस्थान का सबसे बड़ा दक्षिणी भारतीय शैली में बना मंदिर है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों इसमें रंगनाथ जी का मंदिर। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, रंगनाथ जी का मंदिर। नेक्स्ट है, आगे देखिए, तख्ते शाही महल स्थित है। तख्ते शाही महल स्थित है तो दोस्तों ये महल स्थित है कहाँ पर? तो ये जयपुर में स्थित है। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान की किस चित्र शैली में लाल व पीले रंगों की प्रधानता देखने को मिलती है? राजस्थान की किस चित्र शैली में लाल व पीले रंगों की प्रधानता देखने को मिलती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है मेवाड़ शैली में। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, मेवाड़ शैली में। आगे देखिए, राज्य का वह प्रसिद्ध मेला जिसे हिंदू धर्म का पांचवा तीर्थ माना जाता है। राज्य का वह प्रसिद्ध मेला जिसे हिंदू धर्म का पांचवा तीर्थ माना जाता है, तो दोस्तों कौन सा है वो? तो वो है बेणेश्वर मेला। कहाँ पर बढ़ता है ये? डूंगरपुर में। कब? माघ पूर्णिमा को बढ़ता है। नेक्स्ट है, निम्न में से कान का आभूषण नहीं है। तो कान का आभूषण है वो कौन सा नहीं है? तो ये तो सभी को पता होगा दोस्तों, कान का आभूषण है वो कौन सा नहीं है इसमें? तो यहाँ पे दामनी है, ये कान का आभूषण नहीं है। बाकी लटकन, अंगोटा और जमेला ये तीनों है, ये कान के आभूषण है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें तिरपन नंबर प्रश्न है, वह लोकनाट्य जिसमें ना पानी ना रंग ना गुलाल होता है, वह लोकनाट्य यानी कि वह उत्सव जिसमें ना पानी ना रंग ना गुलाल होता है, तो वो लोकनाट्य कौन सा है? तो दोस्तों वो लोकनाट्य है नाहन उत्सव। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान के किस संप्रदाय के अनुयायियों द्वारा नाहर नृत्य का आयोजन किया जाता है? तो दोस्तों नाहर नृत्य का जो आयोजन है ये कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों शाहपुरा में किया जाता है, ठीक है, भीलवाड़ा में।
शाहपुरा भीलवाड़ा में। और दोस्तों राम स्नेही संप्रदाय के द्वारा ये नाहर नृत्य है ये किया जाता है। तो ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए पचपन नंबर का प्रश्न है, कपड़े पर मोम की परत चढ़ाकर हाथ से चित्रण की शैली को क्या कहते हैं? यानी कि कपड़े पर मोम की परत चढ़ाकर हाथ से चित्रण की शैली क्या कहलाती है? तो दोस्तों क्या कहलाती है? तो दोस्तों ये कहलाती है बातिक। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, बातिक। छप्पन नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए राजस्थान के उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम बिंदुओं को मिलाने वाली काल्पनिक रेखाएं जिस जिले में एक दूसरे को आपस में काटती है वह जिला कौन सा है? तो दोस्तों राजस्थान के उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम बिंदुओं को मिलाने वाली काल्पनिक रेखा जिस जिले में है तो वो जिला कौन सा है जिस जिले में ये एक दूसरे को आपस में काटती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें नागौर जिला है वो, ठीक है। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखिए सत्तावन नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय कृषि आयोग ने राजस्थान के पश्चिमी व उत्तर पश्चिम क्षेत्र में स्थित कौन से जिले को रेगिस्तानी घोषित नहीं किया? राष्ट्रीय कृषि आयोग ने राजस्थान के पश्चिमी व उत्तर पश्चिम क्षेत्र में स्थित कौन से जिले को रेगिस्तानी घोषित नहीं किया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें सिरोही को। सिरोही को है ये दोस्तों रेगिस्तान घोषित है वो नहीं किया, यानी कि रेगिस्तानी क्षेत्र में, रेगिस्तानी जिलों में इसको घोषित सम्मिलित नहीं किया, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए असुमेलित का चयन करें। यहाँ पे देखिए सारण की पहाड़ी कहाँ पर है? तो ये दोस्तों पाली में है। कनकाचल की पहाड़ी है ये कहाँ पर है? तो ये जालोर में है। और क्रास्का की पहाड़ी है यानी कि क्रास्का का जो पठार है वो कहाँ पर है? तो ये सरिस्का में है, ठीक है। और नानी सीरनी की पहाड़ी, नानी सीरडी की पहाड़ी यहाँ पे जोधपुर दे रखा है जो कि अपना गलत है। नानी सीरडी की पहाड़ी है वो कहाँ पर है? तो दोस्तों ये जैसलमेर में है, ठीक है। तो अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। 59 नंबर प्रश्न इसमें देखिए कोपेन के जलवायु वर्गीकरण बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू प्रदेश में यानी कि प्रदेश में जिले आते हैं। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू प्रदेश में जिले आते हैं, तो कौन से जिले आते हैं बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू में? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें जैसलमेर, बीकानेर, हनुमानगढ़, या ये चित्र आते हैं इसमें। डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें राजस्थान की मिट्टियों में सर्वाधिक नाइट्रोजन की मात्रा किस मिट्टी में पाई जाती है?
राजस्थान की मिट्टियों में सर्वाधिक नाइट्रोजन की मात्रा किस मिट्टी में पाई जाती है? तो दोस्तों कौन सी मिट्टी में पाई जाती है? तो मध्यम काली मिट्टी में पाई जाती है। इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें असत्य कथन का अपने को इसमें चयन करना है। यहाँ पे देखिए कुओं के द्वारा राज्य में सिंचाई जयपुर व दक्षिणी व पूर्वी राजस्थान में अधिक की जाती है, बिल्कुल सही है, ठीक है। आगे देखिए नहरों द्वारा सिंचाई है वो दक्षिणी राजस्थान में की जाती है, तो दक्षिणी राजस्थान में नहीं उत्तरी राजस्थान में की जाती है, ठीक है। नहरों के द्वारा सिंचाई है वो उत्तरी राजस्थान में की जाती है, दक्षिणी राजस्थान में नहीं की जाती। इंदिरा गांधी नहर परियोजना के द्वारा उत्तरी राजस्थान में की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना दूसरा कथन है वो गलत दे रखा है, अपने को इसमें क्या बताना था, असत्य कथन कौन सा है, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए तालाबों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई भीलवाड़ा में की जाती है, नलकूपों द्वारा सर्वाधिक सिंचाई पूर्वी राजस्थान में की जाती है, ये भी इसमें सही है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें बासठ नंबर का प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए सूची फर्स्ट में पशु दे रखा है और सूची सेकंड में नस्ल है, तो यहाँ पे देखिए कौन से पशु की कौन सी नस्ल है वो अपने को मिलान करना है। तो देखिए गाय, गाय की कौन सी नस्ल है, तो दोस्तों गाय की नस्ल है इसमें कौन सी बताइए। तो देखिए गाय की नस्ल है थार पारकर, कौन सी है थार पारकर। भैंस की नस्ल है वो कौन सी है, तो वो है दोस्तों मुर्रा है, मुर्रा है ये, ये भैंस की नस्ल है। भेड़ की नस्ल कौन सी है, तो वो है पुंगल, पुंगल है ये भेड़ की नस्ल है। और बकरी, बकरी की दोस्तों नस्ल है इसमें जमुनापरी, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें चार तीन एक दो, चार तीन एक दो अपना राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि कूट भाषा में अपना सही उत्तर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें लिग्नाइट कोयले पर आधारित परियोजना राजस्थान के किन जिलों में चल रही है? लिग्नाइट कोयले पर आधारित परियोजना राजस्थान के किन जिलों में चल रही है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है इसमें बीकानेर नागौर में, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए अनास विद्युत परियोजना का संबंध किस जिले से है? अनास विद्युत परियोजना का संबंध है वो किस जिले से है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, वो है इसमें बांसवाड़ा से। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। पैंसठ नंबर का प्रश्न है इसमें देखिए ग्राम पंचायत के अध्यक्ष यानी कि सरपंच का चुनाव किया जाता है, ग्राम पंचायत के अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए ग्राम पंचायत क्षेत्र के पंजीकृत मतदाताओं के द्वारा प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा सरपंच का चुनाव है वो किया जाता है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। छियासठ नंबर का प्रश्न देखिए इसमें राजस्थान राज्य विधानसभा की सदस्य संख्या किस वर्ष बढ़ाकर 200 की गई थी? तो 200 सदस्य संख्या है ये कौन से वर्ष में बढ़ाकर की गई थी? पहले 190 थी, फिर उसके बाद में 200 की गई थी। तो ये की गई थी दोस्तों 1977 में। तो अपना इसमें राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें 67 नंबर प्रश्न है। इसमें देखिए राज्य विधानसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में विधानसभा की कार्यवाही का संचालन करता है। राज्य विधानसभा अध्यक्ष की उपस्थिति में यानी कि अनुपस्थिति में विधानसभा की कार्यवाही का संचालन कौन करता है? तो अध्यक्ष नहीं होता तो उपाध्यक्ष होता है। तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें? वो है विधानसभा उपाध्यक्ष के द्वारा। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, राज्यपाल एवं मंत्री परिषद के बीच संवाद की कड़ी का कार्य कौन करता है? राज्यपाल एवं मंत्री परिषद के बीच संवाद की कड़ी का कार्य है वो कौन करता है? तो दोस्तों वो करता है इसमें मुख्यमंत्री। ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों अपन है वो ग्यारह क्वेश्चन है वो इंग्लिश के करेंगे और फिर ग्यारह क्वेश्चन है वो हिंदी के करेंगे। ठीक है, अड़सठ क्वेश्चन अपने जीके के कंप्लीट हो चुके हैं। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे अपने को क्या बताना है कि समानार्थक शब्द बताना है। ठीक है, यानी कि nearly the same in meaning, यानी कि समानार्थक शब्द क्या है वो अपने को इसमें बताना है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों डेसिमेटेड, अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों बर्बाद करना। क्या मतलब होता है इसका? बर्बाद करना। डेसिमेटेड का मतलब क्या होता है? बर्बाद करना। और दोस्तों अब यहाँ पर देखिए destroyed, destroyed sorry destroyed, destroyed को, डिस्ट्रॉइड का मतलब क्या होता है? तो इसका भी मतलब क्या होता है? बर्बाद करना। तो ये इसका समानार्थक शब्द है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, डिस्ट्रॉइड। ठीक है, आगे देखिए इसमें सत्तर नंबर का प्रश्न, समानार्थक शब्द अपने को बताना है। इसमें देखिए एग्जम्पशन यहाँ पे दे रखा है, एग्जम्पशन, इसका मतलब क्या होता है दोस्तों? इसका मतलब होता है छूट। क्या होता है? छूट। ठीक है, तो इसका मतलब होता है छूट। ठीक है, अब इसका समानार्थक, समानार्थक शब्द है वो क्या हो जाएगा? तो दोस्तों वो हो जाएगा इसमें इम्यूनिटी। क्या हो जाएगा? इम्यूनिटी। तो इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें देखिए यहाँ पे देखिए इकहत्तर नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए फ्री वोलर्स, ठीक है, इसमें देखिए सॉरी फीवरलेस, ठीक है, फीवरलेस दे रखा है। तो यहाँ पर देखिए फीवरलेस का मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है दोस्तों तुच्छ। क्या होता है? तुच्छ। और इसका जो समानार्थक शब्द हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों इसमें पिराइल। क्या हो जाएगा? पिराइल। तो इसमें राइट आंसर इसमें सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे अपने को समानार्थक सॉरी समानार्थक शब्द तो अपने पढ़ लिए थे। अब दोस्तों यहाँ पे जो दो क्वेश्चन है वो अपोजिट यानी कि विलोम शब्द अपने को इसमें बताने हैं। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आउटरेजस, आउटरेजस इसका मतलब होता है दोस्तों अपमानजनक, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा? तो इसका विलोम हो जाएगा दोस्तों जोली, ठीक है, यानी कि प्रसन्न, प्रसन्न, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों नेग्लिजेंट, इसमें देखिए नेग्लिजेंट, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है दोस्तों असावधान। क्या होता है? असावधान। और सावधान का क्या हो जाएगा? केयरफुल। तो अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे एरर से संबंधित क्वेश्चन है तीन, ठीक है, तो इसमें मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ कौन कौन से पार्ट में गलती है, आप स्क्रीनशॉट लेके इसको चेक कर लेना, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे 74 नंबर प्रश्न में आपको यहाँ पे हैज ओवरफ्लोन दे रखा है, जो कि अपना इसमें गलत दे रखा है, ठीक है। और पिचहत्तर नंबर प्रश्न में इसमें देखिए दोस्तों बिलोंग, बिलोंग्ड टू हिम, इसमें दोस्तों गलत दे रखा है, ठीक है। और इसमें देखिए paradise lost is a epic poem, तो दोस्तों इसमें कौन से पार्ट में गलती है? तो इसमें ए एपिक पोइम इसमें गलती है, तो अपना इसमें सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे पैसेज दे रखा है और पैसेज से संबंधित अपने को दोस्तों तीन प्रश्न मिलेंगे और ये तीन प्रश्न आप पैसेज पढ़ोगे तो दोस्तों आपको इसका आंसर मिल जाएगा। अब देखिए अपन डायरेक्ट यहाँ पे चलते हैं आ, हिंदी के अंदर। यहाँ पे देखिए तल्लीन का संधि विच्छेद क्या है? तल्लीन का संधि विच्छेद हो जाएगा दोस्तों इसमें तत् प्लस लीन हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट राधा कृष्ण में कौन सा समास है? तो राधा कृष्ण में दोस्तों द्वंद्व समास है, राधा और कृष्ण। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है निम्न में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो कौन सा इसमें सुमेलित नहीं है वो अपने को इसमें बताना है। यहाँ पे देखिए दोस्तों, देखिए पठ प्लस अनीय पठनीय बिल्कुल सही है, स्मरण प्लस अनीय स्मरणीय, उल्लेख प्लस अनीय तो उल्लेखनीय हो जाएगा। तो इसमें देखिए कर प्लस नीय ये गलत दे रखा है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें हो जाएगा कर प्लस अनीय तो करणीय, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें डी नंबर का ऑप्शन ही यहाँ पे गलत दे रखा है ये। आगे देखिए ग्रंथि और ग्रंथि शब्द युग्म का सही अर्थ क्या हो जाएगा? तो दोस्तों एक ग्रंथि तो होती है गांठ है और दूसरी ग्रंथि का मतलब है वो क्या होता है? देखिए जैसे अपने अपने पढ़ा होगा ना कि अमाशय ग्रंथि, ठीक है, तो पीयूष ग्रंथि, तो यहाँ पर देखिए ग्रंथि का मतलब होता है गांठ और इस वाली ग्रंथि का मतलब होता है सिख गुरु, तो अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए वृषभानुजा किसका पर्यायवाची है? वृषभानुजा किसका पर्यायवाची है? तो दोस्तों ये पर्यायवाची है राधा का। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए उग्र का विलोम है, तो दोस्तों उग्र का विलोम है वो क्या हो जाएगा? तो वो हो जाएगा सौम्य। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए अंत और ये एक है अंत्य शब्द युग्म का अर्थ है, तो दोस्तों एक अंत, अंत का मतलब क्या होता है? तो अंत का मतलब समाप्ति, यानी कि समाप्त।
ठीक है, अंत का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों क्या होता है? समाप्त, और अंत्य का मतलब होता है अंतिम। तो अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सत्यासी नंबर प्रश्न इसमें देखिए, अत्यंत प्रिय होना, अत्यंत प्रिय होना भाव व्यक्त करने वाला मुहावरा कौन सा है? तो वो मुहावरा है दोस्तों कौन सा? तो वो है आंखों का तारा होना। तो इसमें सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, आंखों का तारा होना। आगे देखिए, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पर देखिए शुद्ध वाक्य कौन सा है? तो सारे देश में यह बात फैल गई है, सारे देश में यह बात फैल गई, ये वाक्य है, ये दोस्तों शुद्ध वाक्य है। तो अपना इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए 89 नंबर प्रश्न है, इसमें देखिए उपयुक्त स्थानापन्न शब्द नहीं है। तो उपयुक्त स्थानापन्न शब्द है वो कौन सा नहीं है वो अपने को इसमें बताना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए दक्षिण पूर्व के बीच की दिशा है वो वायवीय कोण, ये अपना इसमें गलत दे रखा है। बाकी इसमें अविवाहित महिला अनुडा जिस, जिसकी पहले से कोई आशा न हो, अप्रत्याशित अतिथि की सेवा करने वाला अतिथि, तो अपना इसमें राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्नलिखित तकनीकी शब्दों में किसमें सुमेल नहीं है? तो किसमें सुमेल नहीं है? तो आपको तो यहाँ पे दिख गया होगा दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे देखिए बेल, बेल का मतलब क्या होता है? जैसे आपने देखा होगा कि जेल से उसकी बेल हो गई या कोर्ट से उसकी बेल हो गई, तो यहाँ पे प्रतिबंध का तो सवाल ही पैदा नहीं होता, ठीक है। तो ये अपना इसमें प्रतिबंध गलत दे रखा है, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे अब अपने मैथ के क्वेश्चन शुरू हो चुके हैं, 45 क्वेश्चन आपको रीजनिंग और मैथ के मिलेंगे इस पेपर में, ठीक है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, पिछले वर्ष में कार कंपनी ने इकतालीस हजार आठ सौ कारें बेची, इस वर्ष इक्यावन हजार तीन सौ कारें बेचने का लक्ष्य है, बिक्री को कितने प्रतिशत बढ़ाना होगा? तो सीधा सा है, इक्यावन हजार तीन सौ में से इकतालीस हजार आठ सौ घटा दो, कितना आ जाएगा? नौ हजार पाँच सौ। कितना जाएगा? नौ हजार पाँच सौ। और दोस्तों अड़तालीस हजार आठ सौ का नौ हजार पाँच सौ कितना प्रतिशत है? तो दोस्तों ये बाईस सही आठ बटे ग्यारह प्रतिशत है। तो अपना राइट आंसर इसमें डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक स्कूल में 720 छात्रों ने, सॉरी 720 छात्रों में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात पाँच अनु, सॉरी सात अनुपात पाँच है। देखिए एक स्कूल में 720 छात्रों में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात है वो कितना है? सात अनुपात पाँच। एक अनुपात एक का अनुपात रखने के लिए कितनी और लड़कियों की भर्ती करना होगा? तो दोस्तों सीधा सा है, बारह छिके बहत्तर, यानी कि सात को छः से मल्टीप्लाई कर लो, सात को छः से मल्टीप्लाई करोगे तो दोस्तों कितना हो जाएगा? चार सौ बीस और सात पंजे पैंतीस, ठीक है।
देखिए बारह, बारह पंचे साठ, बारह छिक्के बहत्तर, छः तीस, तो ये हो जाएगा तीन सौ, ठीक है। एक इसमें छात्रों की संख्या यानी कि लड़कों की हो जाएगी इसमें 420 संख्या और लड़कियों की हो जाएगी 300। अब सीधा सा है, इनको बराबर करने के लिए अपने को कितनी लड़कियां और रखनी होगी, तो दोस्तों 420 में से 300 गए तो कितने बचे 120, तो अपना राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें 120, ठीक है। तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें देखिए कमल के पास कुछ सेब है, उसने जितने खाए उससे 40% अधिक बेचे, यदि उसने 70 सेब बेचे तो बताइए कि उसने कितने सेब खाए। तो उसने कितने सेब खाए वो अपने को इसमें बताना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सीधा सा मान लीजिए यहाँ पे उसने 70 सेब बेचे, ठीक है, यानी कि उसने जितने सेब खाए हैं उससे 40% अधिक बेचे हैं, यानी कि मान लो कि, कि उसने 50 सेब खाए हैं तो 50 सेब के का आप 40% निकाल लीजिए, तो 50 का 40% निकालेंगे तो कितना हो जाएगा 20, और 20 में 20 प्लस 50 कितने होते हैं 70, और 70 सेब यहाँ पे बेच रहा है, तो अपना राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, किसी संख्या के 60% में से 60 घटाने पर परिणाम 60 आता है तो वह संख्या क्या है, तो वह संख्या है वो क्या है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे सीधा सा है, देखिए मान लीजिए अपने पास 200 है, 200 का 60% निकालेंगे तो कितना आ जाएगा 120, और 120 में से 60 घटाएंगे तो कितना आ जाएगा 60, ठीक है। तो यहाँ पे 60 आ रहा है तो अपना इसमें डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मोहन ने 2000 रुपये में 25 किताबें खरीदी और उन्हें 5 किताबों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाते हुए बेच दिया, तो एक, एक किताब का विक्रय मूल्य ज्ञात करना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे सीधा सा है, एक पुस्तक का क्रय मूल्य अपने को निकालना है, तो दोस्तों 2000 में आप 25 का भाग दे दीजिए, कितना आ जाएगा 80 रुपये आ जाएंगे। कितने आ जाएंगे 80 रुपये आ जाएंगे, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए अपने को देखिए 25 विक्रय मूल्य माइनस 5 विक्रय मूल्य बराबर 25 क्रय मूल्य, ठीक है, यानी कि 20 विक्रय मूल्य बराबर 25 क्रय मूल्य हो जाएगा इसमें। तो यानी कि क्रय मूल्य बटा विक्रय मूल्य यानी कि दोस्तों चार बटे पाँच हो जाएगा, चार बटे पाँच इंटू दोस्तों बीस, यहाँ पे ऐसे हो गए चार बटे पाँच यानी कि चार इंटू बीस बटे पाँच इंटू बीस, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, ये अस्सी हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा सौ, ठीक है। तो अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा, बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सौ, ठीक है, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक व्यक्ति एक सौ बीस रुपये प्रति कुर्सी की दर से दो कुर्सियां बेचता है और उसने पहली कुर्सी पर 25% लाभ तथा दूसरी कुर्सी पर उसने पच-, उसे 25% की हानि होती है, तो कुल हानि रुपयों में ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों कुल हानि रुपयों में ज्ञात कीजिए, तो सीधा सा है यहाँ पर दोस्तों देखिए 25 का 25% कितना होता है, तो आप डायरेक्ट अगर निकालना चाहें तो ऐसे भी निकाल सकते हैं। देखिए 25 का अगर आप 25% निकालें तो आ, कितना हो जाएगा, छः पॉइंट पच्चीस, कितना हो जाएगा, छः पॉइंट पच्चीस हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पे एक सौ बीस रुपये दे रखे हैं, तो आप इसको डायरेक्ट ही कर लीजिए तो वैसे सही रहोगे, ठीक है। देखिए पहली कुर्सी का विक्रय मूल्य, सॉरी पहली कुर्सी का जो क्रय मूल्य है वो क्या हो जाएगा, एक सौ बीस इंटू सौ बटे एक सौ पच्चीस यानी कि छियानवे रुपये हो जाएगा। कितने हो जाएंगे, छियानवे रुपये, ठीक है। दूसरी कुर्सी का क्रय मूल्य है वो कितना हो जाएगा, तो एक सौ बीस इंटू सौ बटे पिचहत्तर यानी कि पच्चीस प्रतिशत कम में बेचा ना, तो दोस्तों कितना हो जाएगा, एक सौ साठ, ठीक है। तो यहाँ पे क्रय मूल्य कितना हो जाएगा, एक सौ साठ प्लस छियानवे कितना हो जाएगा, दो सौ छप्पन रुपये हो जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए कुल विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, तो एक सौ बीस इंटू दो, एक सौ बीस रुपये की एक कुर्सी है ना, तो दो कुर्सी कितने की हो जाएगी, दो सौ चालीस की। अंतर कितने का आ रहा है, तो दोस्तों इधर दो सौ छप्पन दे रखा है और उधर दो सौ चालीस, तो कितना अंतर आ रहा है, सोलह का। तो अपना राइट आंसर कितना हो जाएगा इसमें, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक डीलर ने सात हज़ार छः सौ में एक वॉशिंग मशीन खरीदी, अंकित मूल्य पर बारह प्रतिशत की छूट देने के पश्चात उसे दस परसेंट का लाभ होता है, तो वॉशिंग मशीन का अंकित मूल्य ज्ञात करो। तो वॉशिंग मशीन का अंकित मूल्य ज्ञात करना है, तो दोस्तों सीधा सा है, यहाँ पे जो सब दे रखे हैं छिहत्तर सौ साठ रुपये, ये नब्बे प्रतिशत है, सॉरी ये ये सौ प्रतिशत है, अपने को इसमें दस प्रतिशत और जोड़ना है, ठीक है। यानी कि दोस्तों सीधा सा अगर मैं बोलूँ तो इसमें आपको आ, क्या करना है, सात हज़ार छः सौ साठ इंटू सात हज़ार सात हज़ार छः सौ साठ इंटू एक सौ दस बटे सौ, ठीक है। और बारह प्रतिशत की छूट देने के बाद विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा इसका, तो दोस्तों इसमें देखिए अंकित मूल्य इंटू अट्ठासी बटे सौ क्या हो जाएगा, अट्ठासी बटे सौ हो जाएगा। तो दोस्तों अंकित मूल्य अपने को ज्ञात करना है, तो अंकित मूल्य इंटू अट्ठासी बटे सौ बराबर छिहत्तर सौ साठ इंटू एक सौ दस बटे सौ, ठीक है। तो अंकित मूल्य बराबर कितना हो जाएगा, तो छिहत्तर सौ साठ इंटू एक सौ दस बटे अट्ठासी, तो दोस्तों नौ हज़ार पाँच सौ पिचहत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा, नौ हज़ार पाँच सौ पिचहत्तर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर, ठीक है। आगे देखिए इसमें देखिए 98 नंबर प्रश्न है, एक कक्षा में 30 छात्रों की औसत आयु 15 वर्ष है। तीस इंटू पंद्रह कर लो, कितना हो जाएगा? 450। एक छात्र जिसकी आयु 20 वर्ष है, एक छात्र जिसकी आयु है वो 20 वर्ष है, कक्षा को छोड़ देता है। दो नए छात्र यानी कि दो नए विद्यार्थी उनके स्थान पर कक्षा में आ जाते हैं जिनकी आयु में पाँच वर्ष का अंतर है। यदि कक्षा में उपस्थित छात्रों का नया औसत पंद्रह हो तो कक्षा में आए हुए छात्र की उम्र ज्ञात करो। तो नए छात्र की उम्र अपने को ज्ञात करना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए 450 आ गया और 450 में से आ, कितने वर्ष का एक छात्र चला गया तो 20 वर्ष का, तो कितने बचे? 450 में से 20 गए तो कितने बचे? 430 बचे। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे देखिए दो नए छात्र आ चुके हैं, यानी कि दो नए छात्र आने के बाद में जो कुल आयु है वो कितनी हो जाएगी? तो देखिए एक गया, दो नए आए, तो छात्र कितने हो जाएंगे? इकतीस, और औसत आयु कितनी है तो वो है पंद्रह, तो इकतीस इंटू पंद्रह करेंगे तो कितनी हो जाएंगे? तो चार सौ पैंसठ हो जाएगा। ठीक है, अब दोस्तों चार सौ पैंसठ में से चार सौ तीस गए तो कितने बचे? तो दोस्तों पैंतीस वर्ष बचे। कितने बचे? पैंतीस वर्ष। ठीक है, याद रखना पैंतीस वर्ष बचे। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे देखिए एक पंद्रह वर्ष का होगा और एक बीस वर्ष का होगा, दोनों के मध्य अंतराल है वो पाँच वर्ष का है। तो दोस्तों इसमें कक्षा में आए छोटे छात्र की उम्र ज्ञात करनी है, तो छोटे छात्र, छोटा वाला छात्र है वो पंद्रह वर्ष का होगा, तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, एक कार्यशाला में सभी मजदूरों की औसत आय आठ हजार रुपये है, जिसमें सात मजदूरों की औसत आय बारह हजार रुपये है तथा अन्य मजदूरों की औसत आय छः हजार रुपये है। कार्यशाला में कुल मजदूरों की संख्या है वो ज्ञात करनी है। तो कुल मजदूरों की संख्या अगर अपन ज्ञात करें तो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो आय दे रखी है औसत आय वो कितनी है, तो दोस्तों एक तरफ दोस्तों यहाँ पे सीधा सा आप शॉर्टकट में निकालना चाहें तो यहाँ पर लिख दीजिए बारह हज़ार, ठीक है, और यहाँ पर लिख दीजिए दोस्तों इसमें और कितनी है आय, और छः हज़ार, ठीक है, छः हज़ार, ठीक है। अब यहाँ पे औसत आय वो कितनी की है, तो वो है दोस्तों इसमें आठ हज़ार की, कितनी है आठ हज़ार की। अब इसको क्रॉस में देखिए अंतर कितने का आ रहा है, तो इसमें अंतर आ रहा है दो हज़ार का, कितने का आ रहा है दो हज़ार का, और इसमें अंतर कितने का आ रहा है, तो इसमें चार हज़ार का अंतर आ रहा है, ठीक है। अब दोस्तों सीधा सा है, यहाँ पे देखिए अंतर कितने का आ रहा है, तो इसमें दो हज़ार का और इधर चार हज़ार का। तो दोस्तों देखिए इसमें ज़्यादा कुछ खास करने की ज़रूरत नहीं है, सात मजदूर हैं, ठीक है। तो यहाँ पे सीधा सा है एक इंटू सात, ठीक है, और इधर हो जाएगा दोस्तों तीन इंटू सात, कितना हो जाएगा तीन इंटू सात, तो दोस्तों कितना हो जाएगा इक्कीस, ठीक है। तो अपना इसमें मजदूरों की संख्या कितनी हो जाएगी, इसमें बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि दो इंटू सॉरी दो बराबर तीन इंटू सात, यानी कि इक्कीस हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए इसमें सौ नंबर का प्रश्न है, तीन संख्याएं एक बटा दो अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में है, तो सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर छत्तीस है, तो संख्याएं अपने को ज्ञात करनी है। तो दोस्तों संख्याएं अपने को इसमें ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों दे रखा है एक बटा दो, दो बटा तीन और तीन बटा चार, यानी कि दोस्तों छः आठ नौ इसका क्या जाएगा, छः आठ नौ इसका दोस्तों अनुपात आ जाएगा, ठीक है। तो इसमें नौ एक्स माइनस छः एक्स बराबर तीन एक्स बराबर क्या हो जाएगा छत्तीस, तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, तो एक्स बराबर बारह, तो अब बारह से सभी को मल्टीप्लाई कर दीजिए, छः आठ नौ को बारह बारह से मल्टीप्लाई कर दीजिए, राइट आंसर आ जाएगा बहत्तर छियानवे एक सौ आठ। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें एक सौ एक नंबर प्रश्न है, दो व्यक्तियों की मासिक आय दो अनुपात तीन के अनुपात में है, ठीक है। दो व्यक्तियों की मासिक आय दो अनुपात तीन के अनुपात में है, यदि उनके खर्च का अनुपात पाँच अनुपात नौ है, यदि प्रत्येक छह सौ रुपये की बचत करते हैं तो उनकी आय ज्ञात करें, तो उनकी आय अपने को इसमें ज्ञात करनी है, ठीक है। तो दोस्तों इसमें आय निकल के आ जाएगी सीधी सी, आप ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, इसमें सीधा सा इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा सोलह सौ और चौबीस सौ रुपये, ठीक है। सोलह सौ और चौबीस सौ रुपये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब निकाल लेना इसको। आगे देखिए, यदि क्रिकेट मैच की एक पारी में तीन खिलाड़ियों द्वारा कुल तीन सौ इकसठ रन बनाए, यदि ए और बी व बी और सी के द्वारा बनाए गए रनों का अनुपात दो अनुपात तीन हो तो ए द्वारा बनाए गए रन ज्ञात करें। तो ए द्वारा बनाए गए रन हैं वो अपने को इसमें ज्ञात करने हैं। तो दोस्तों सीधा सा इसमें अनुपात ए बी सी लिख लो, ए बी और सी, ठीक है। तो इसमें क्या हो जाएगा तीन अनुपात दो और इसका हो जाएगा दोस्तों इसमें तीन अनुपात दो, तो इसमें हो जाएगा कितना, तो नौ अनुपात छः अनुपात चार, यानी कि ए के द्वारा बनाए गए रन, तो ए का अनुपात बटे अनुपातों का योग इंटू कुल रन, तो यानी कि नौ बटे उन्नीस इंटू तीन सौ इकसठ, तो एक सौ इकहत्तर इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो इसमें ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर। आगे देखिए सोलह पुरुष, यदि सोलह पुरुष और बीस महिलाएं एक काम को पच्चीस दिन में कर सकते हैं तो अट्ठाईस पुरुष और पंद्रह महिलाएं उसी काम को कितने दिन में करेगी? तो दोस्तों उसी काम को कितने दिन में करेगी, तो दोस्तों सीधा सा है, अगर इसको शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से आप करें तो दोस्तों इस देखिए बीस इंटू पच्चीस, बीस इंटू पच्चीस बटे पैंतीस प्लस पंद्रह कर लीजिए, ठीक है, दस दिन इसका राइट आंसर आ जाएगा, यानी कि सोलह मैन बराबर बीस वुमेन, ठीक है, सोलह पुरुष बराबर बीस महिलाएँ, ठीक है, तो ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा इसमें, तो वो है दस दिन, डी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये देखिए दो चार प्रश्न हैं, ये आप आसानी से कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए एक आदमी ने अपनी पूंजी का एक बटा दो भाग दस प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर पर एक बटा तीन भाग नौ प्रतिशत तथा शेष बारह प्रतिशत दर पर निवेशित किया, तो उसके द्वारा प्राप्त औसत वार्षिक ब्याज दर क्या है? तो उसके द्वारा प्राप्त औसत वार्षिक ब्याज दर है वो क्या है, वो अपने को इसमें बताना है। तो देखिए मानव मूलधन है वो कितना है, तो वो है एक रुपया, ठीक है, मानव मूलधन कितना है, एक रुपया। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एक बटा दो इंटू दस, एक बटा दो इंटू दस, ठीक है, दस प्रतिशत दे रखा है ना यहाँ पे, प्लस एक बटा तीन इंटू नौ प्रतिशत दे रखा है। आगे देखिए इंटू बारह बराबर कितना आ जाएगा, तो दोस्तों इसमें दस प्रतिशत आ जाएगा। तो अपना राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट आगे देखिए, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से चार वर्षों में अपने से दोगुनी हो जाती है, वह राशि अपने से आठ गुनी उसी ब्याज दर से कितने समय में हो जाएगी, तो कितने समय में हो जाएगी, तो दोस्तों सीधा सा है, यहाँ पे देखिए मूलधन एक तो मिश्रधन क्या हो जाएगा दो, और समय क्या हो जाएगा चार, ठीक है। तो यहाँ पे मूलधन एक, मिश्रधन कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आठ, और समय है वो तीन गुना हो जाएगा, तो यानी कि बारह वर्ष हो जाएगा। तो अपना राइट आंसर इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए एक सौ छह नंबर का प्रश्न है, देखिए किसी धनराशि पर पाँच प्रतिशत दर से दो वर्ष का साधारण ब्याज सोलह सौ रुपये है, वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज पर उसी दर पर तीन वर्ष के बाद चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा, तो तीन वर्ष के बाद चक्रवृद्धि ब्याज है वो कितना हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए पी पी ये कितना है, तो दोस्तों इसमें देखिए दर है वो कितनी है, तो पाँच प्रतिशत, तो ये हो जाएगा दोस्तों आठ सौ और ये भी हो जाएगा आठ सौ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सीधा सा इसमें देखिए साधारण ब्याज प्रत्येक वर्ष का जो समान होता है, ठीक है, यानी कि साधारण ब्याज है वो प्रत्येक वर्ष का समान होता है, ये आपको इसमें याद रखना है। और इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पच्चीस सौ बाईस। ये कर लेना, दो चार प्रश्न है, ये मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ, ठीक है। देखिए एक तार को जब एक वर्ग के रूप में मोड़ा जाता है तो उसके द्वारा घिरा क्षेत्रफल चार सौ चौरासी वर्ग सेमी है। तार का घिरा हुआ क्षेत्रफल कितना होगा यदि इस तार को एक वृत्त के रूप में मोड़ा जाए।
तो दोस्तों सीधा सा है, इसमें वर्ग की भुजा का सूत्र लगेगा, फिर उसके बाद में वर्त का परिमाप, वर्त की परिधि, फिर उसके लास्ट में दोस्तों वर्त का क्षेत्रफल का सूत्र लगेगा, तब ये सोल्व हो जाएगा। तो आप इसका राइट आंसर मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ, 616 सेमी स्क्वायर आएगा इसका राइट आंसर, डी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों इसमें ये दो चार प्रश्न हैं, ये आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और घर पे कर लेना आराम से। ठीक है, मैं चलता हूँ दोस्तों डायरेक्ट अब रीजनिंग के अंदर। यहाँ पर देखिए, मूर्तिकार मूर्ति बनाता है तो कहानी, कहानी कौन लिखता है? तो दोस्तों सीधा सा है, देखिए मूर्तिकार मूर्ति बनाता है तो कहानीकार कहानी लिखता है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा सात सत्रह पचास। यहाँ पर देखिए सात कैसे आए तो दो का क्यूब माइनस एक, और यहाँ पर देखिए दो का क्यूब माइनस एक किया तो कितना आ गया सात। अब सत्रह कैसे आए तो दोस्तों देखिए दो प्लस दो यानी कि चार का स्क्वायर प्लस एक तो कितना आ गया सत्रह। ठीक उसी प्रकार पाँच का क्यूब माइनस एक तो कितने आ गए, तो ये आ गए दोस्तों इसमें एक सौ चौबीस। ठीक है, और आगे देखिए पाँच प्लस दो यानी कि सात का स्क्वायर प्लस एक तो कितना आ गया पचास यहाँ पे। ठीक है, तो अपना right answer C number option हो जाएगा। आगे देखिए एल जे पी एन फिर के एम ओ क्यू फिर वाई एस यू डब्ल्यू दे रखा है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों इसमें आ, क्या सूत्र लग रहा है, तो इसमें माइनस एक प्लस तीन माइनस एक प्लस तीन माइनस एक प्लस तीन माइनस एक प्लस तीन, ये सूत्र लग रहा है। तो इस सूत्र के माध्यम से आप इसको सोल्व कर लेना, इसका राइट आंसर आ जाएगा X V T Z, X V T Z इसका राइट आंसर आ जाएगा, डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए 114 नंबर का प्रश्न है, अपने को बताना है कि इनमें से कौन सा एक अलग है, बाकी तीन है वो एक समान है। देखिए गोरैया तोता हंस गिद्ध, तो सीधा सा आपका राइट आंसर हो जाएगा इसमें। देखिए हंस को छोड़कर अन्य सभी आकाश में उड़ने वाले पक्षी हैं, तो इसमें राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए इसमें पी और के में कितने का अंतर है, तो इसमें पाँच का अंतर है। क्यू और एल में इसमें पाँच का अंतर है, डब्लू और आर में इसमें भी पाँच का अंतर है, और टी और एन में दोस्तों इसमें छः का अंतर आ रहा है। तो अपना राइट आंसर इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों 116 नंबर का प्रश्न है, एक एक माइनस हो रहा है, सॉरी यहाँ पे देखिए इसमें एक माइनस हुआ सबसे पहले तो, ठीक है। उसके बाद में देखिए ओ पी क्यू, फिर इसमें दो प्लस हुआ, ठीक है, फिर माइनस एक हुआ, फिर आगे दोस्तों देखिए पी से पी बना यानी कि जीरो, फिर दोस्तों इसी तरह ये आगे ऐसे चलता रहा। और दोस्तों यहाँ पे देखिए एस टी ए बी I L I S E D दे रखा है, तो इसको कूट भाषा में कैसे लिखा जाएगा? तो दोस्तों देख ले, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? J C B U T C D R H K. तो इसमें बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन आप आसानी से सोल्व कर सकते हैं। यहाँ पे निक का अर्थ पूछा है, निक किसमें है? तो निक ये रहा, ठीक है। और निक का जो आंसर है वो दोस्तों हु are you के अंदर ही होगा, हु आर यू के अंदर ही होगा, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन में भी वही दे रखे हैं, ठीक है। तो इसका मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूँ, तो इसमें हु या आर इसका राइट आंसर होगा, सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रतीक पूरब की ओर चलना प्रारंभ करता है। प्रतीक है ये पूरब की ओर चलना प्रारंभ करता है। कुछ दूर चलने के बाद वह चलने की दिशा के 135 डिग्री दाएँ घूम जाता है। तो 135 डिग्री है वो क्या करता है, दाएँ घूम जाता है। तो दोस्तों ये 135 डिग्री का कोण है, ये बन गया यहाँ पे, ठीक है। वह किस दिशा में जा रहा है? तो दोस्तों वो कौन सी दिशा में जा रहा है? तो वो जा रहा है दक्षिण पश्चिम में। तो अपना इसमें ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें लोकेश अपने घर से 15 किलोमीटर उत्तर की ओर जाकर पश्चिम दिशा में मुड़ जाता है। 15 किलोमीटर उत्तर की ओर जाकर पश्चिम दिशा में मुड़ जाता है और 10 किमी की दूरी तय करता है। उसके बाद वह दक्षिण की ओर मुड़ जाता है और 5 किलोमीटर चलता है। उसके बाद वो 5 किलोमीटर चलता है, ठीक है। ये 5 किलोमीटर चला। अब देखिए अंत में वह पूर्व की ओर मुड़ जाता है और 10 किलोमीटर चलता है। पूर्व की ओर मुड़ के ये 10 किलोमीटर चलता है, ठीक है। शुरुआत में कितना चला था? 15, ठीक है। और 15 में से 5 किलोमीटर ये माइनस कर दो तो अपने पास कितना बचा? 10। और इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है दोस्तों इसमें कौन सा, तो 10 किमी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और 10 किमी कौन सा, तो दोस्तों 10 किमी उत्तर इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए इसमें 120 नंबर प्रश्न, ये भी आप आसानी से कर सकते हैं। जो प्रश्न करने लायक है वो आप, मैं आपको डायरेक्ट बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखिए एक वर्ग में संजय का क्रम ऊपर से पांचवा और प्रकाश का क्रम नीचे से नौवां है। यदि दोनों के क्रम आपस में बदल दिया जाए तो प्रकाश का क्रम नीचे से सत्ताईसवां हो जाता है। बताइए कि इस कक्षा में कितने विद्यार्थी हैं? तो कितने विद्यार्थी हैं? तो यहाँ पे देखिए कुल विद्यार्थियों की संख्या अपने को ज्ञात करना है। तो प्रकाश का नीचे से परिवर्तित क्रमांक प्लस संजय का क्रमांक माइनस एक करना है। तो सत्ताईस प्लस पाँच माइनस एक कर दीजिए, इकतीस इसका राइट आंसर आ जाएगा। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। और आगे जो प्रश्न है ये गोले से संबंधित है, अपने को बैठाना है। तो दोस्तों आप बैठा लेना, मैं आपको बता दूंगा बाद में। और तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों 125 नंबर का प्रश्न है, इसका राइट आंसर है यहाँ पे देखिए प्रश्नवाचक चिन्ह दे रखा है, इसका राइट आंसर इसमें हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन, ठीक है। ये कुछ क्वेश्चन है, ये मैं आपको कल और डिटेल में करवा दूंगा, ठीक है।
अभी कोई शादी वादी है तो मेरे को वहाँ जाना पड़ेगा, तो मैं आपको कंप्यूटर के क्वेश्चन करवा जाता हूँ फटाफट, है ना। मॉडल पेपर ये अपना ही कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। रीजनिंग के क्वेश्चन है वो तो आप खुद भी कर सकते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे एक प्रेजेंटेशन में स्लाइड को प्रस्तुत करने के लिए प्रयुक्त विशेष इफेक्ट को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं दोस्तों क्या? तो एनिमेशन कहते हैं। आगे देखिए, कंप्यूटर सिग्नलों के रूप में डाटा भेजने और प्राप्त करते हैं, डाटा भेजते और प्राप्त करते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों डिजिटल, तो बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ग्राफिकल ऑब्जेक्ट होते हैं, ग्राफिकल ऑब्जेक्ट होते हैं जो आमतौर पर प्रयोग होने वाली एप्लीकेशनों का प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व करते हैं, तो अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा वो है जी यू आई, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से किस ऑपरेटिंग सिस्टम पर किसी कंपनी का स्वामित्व या लाइसेंस नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें लाइनक्स, बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सबसे धीमी इंटरनेट कनेक्शन सेवा कौन सी है? सबसे धीमी इंटरनेट कनेक्शन सेवा कौन सी है? तो वो है दोस्तों इसमें dial up service, D number का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, सिस्टम में एंटर करने से पहले यह चेक करता है कि पिन कोड नंबर वैलिड है या नहीं, किसका उदाहरण है? तो दोस्तों ये उदाहरण है किसका? तो डाटा वैलिडेशन का उदाहरण है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, व्यक्ति वस्तु घटना के रिकॉर्ड की विशिष्ट रूप से पहचान करने वाले फील्ड को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं की। आगे देखिए, सॉफ्टवेयर के दो प्रमुख वर्ग हैं, तो वो कौन से वर्ग हैं? तो दोस्तों वो वर्ग है सिस्टम और एप्लीकेशन, तो सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, कंप्यूटर पर जानकारी के रूप में स्टोर की जाती है, कंप्यूटर पर जानकारी के रूप में स्टोर की जाती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डिजिटल डाटा के रूप में। नेक्स्ट है, धन का ट्रैक रखने और बजट बनाने के लिए कैलकुलेटर की तरह काम करने वाले प्रोग्राम को कहते हैं, तो क्या कहते हैं? तो उसको बोलते हैं दोस्तों स्प्रेडशीट। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किसी स्रोत से जानकारी लेकर और उसे अपने कंप्यूटर में लाने को कहते हैं, तो क्या बोलते हैं उसको? उसको बोलते हैं दोस्तों डाउनलोड। नेक्स्ट है, अपनी रिपोर्ट का पहला पैराग्राफ इंडेक्ट करने के लिए आपको किसकी या सॉरी इसकी का उपयोग करना चाहिए, तो दोस्तों किसकी का उपयोग करना चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें टैब की का प्रयोग करना चाहिए। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, ऐसी विशिष्ट मदें हैं, ऐसी विशिष्ट मदें हैं जिनका किसी दिए गए संदर्भ में कुछ खास अर्थ नहीं होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है डाटा। नेक्स्ट, वेबसाइट पता एक विशिष्ट नाम है जो वेब पर किसी विशिष्ट को आइडेंटिफाई करता है, तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है वेबसाइट। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा वेबसाइट। पचास नंबर का प्रश्न इसमें देखिए, टेलीकम्युनिकेशन डिवाइस के एक उदाहरण है, टेलीकम्युनिकेशन डिवाइस के एक उदाहरण है, तो दोस्तों वो है इसमें मोडेम। डी नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ये दोस्तों आज अपना पंद्रह नंबर का मॉडल पेपर है वो समाप्त हो चुका है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।